नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करेंगे China के अंदर जो real estate sector के अंदर काफी बड़ा क्राइसिस आ रखा है। रिसेंटली आपने देखा होगा मैंने दो तीन वीडियोस ऑलरेडी बना चुके हैं रिगार्डिंग एवरग्रैंड क्राइसिस को लेकर, वो आप उसमें देख लीजिएगा। लेकिन एवरग्रैंड क्राइसिस के बाद अब क्या हुआ है कि इसका रिपरकशन इफेक्ट देखने को मिल रहा है और चार और जो चाइनीज real estate companies हैं वो टॉपल हो चुकी हैं। ये आप देख पाएंगे Evergrande and these Chinese real estate developers are already in trouble. यहां पर भी आपको देखने को मिलेगा कि एक पर्टिकुलर कंपनी है जिसका नाम है मॉडर्न लैंड, इन्होंने यहां पर 250 मिलियन डॉलर का जो बॉन्ड है इसका पेमेंट करना था, वो नहीं कर पाए। तो इसी के बारे में डिटेल से समझते हैं कि एग्जैक्टली यहां पर हो क्या रहा है और इसकी वजह से जो फॉरेन investors हैं उनको सबसे बड़ा प्रॉब्लम क्यों हो रहा है, वो भी मैं आपको इसके अंदर बताऊंगा। वो बाहर जाने की काफी ज्यादा सोच चुके हैं, काफी सारे जो फॉरेन investors हैं वो ऑलरेडी China छोड़कर यहां पर जा रहे हैं। काफी कुछ जानने को है, चलिए आगे बढ़ते हैं। लेकिन उसके पहले अगर आप यूपीएससी या फिर किसी भी exam की तैयारी कर रहे हैं तो सिंपली आप हमारे ऐप को डाउनलोड करिए या फिर StudyIQ dot com जाइए, वहां पर जाकर जितने भी कोर्सेज हैं आप उसको काफी कम दाम पर अवेल कर पाएंगे। चलिए देखते हैं एग्जैक्टली यहां पर क्या हो रहा है, इसकी चर्चा क्यों कर रहे हैं। जो China का real estate crisis मैंने बताया, जो लैंड वगैरह से रिलेटेड अपार्टमेंट्स बनाए जाते हैं, कमर्शियल प्रॉपर्टीज बनाई जाती हैं, तो वो सभी आपका real estate sector के अंदर आ जाता है। तो China के अंदर इसको लेकर क्राइसिस हो गया है। बेसिक कारण यह है कि वहां पर जो ये कंपनीज हैं उनके पास लिक्विडिटी नहीं हो पा रहा है। देखो इतने साल से क्या हो रहा था कि जो China की सरकार है वो काफी ज्यादा छूट दे चुकी थी और ये जो कंपनीज हैं उनके ऊपर डेट बहुत बढ़ गया था, जो कर्ज होता है ना वो काफी ज्यादा बढ़ गया था। लेकिन रिसेंटली यहां पर देखने को मिला China की सरकार को रियलाइज हुआ कि एक प्रकार का बबल क्रिएट होता जा रहा है और ये बहुत ही जल्द बर्स्ट हो जाएगा। इसको देखते हुए China की सरकार पिछले साल से क्या कर रही थी, इन कंपनीज के ऊपर बहुत सारे रेस्ट्रिक्शंस लगा रही थी। ये कह रही थी कि आप और ज्यादा उधार नहीं ले सकते, अब उधार नहीं लोगे तो वापस से क्या होगा, जो आपको रीपेमेंट करना है, मतलब कि जो आपने पहले कर्ज लिया था उसको आप कैसे लौटाएंगे। तो यही चीज देखने को मिल रहा है वहां की पूरी real estate sector के अंदर। एवरग्रैंड का जिस प्रकार से असर हुआ था पूरे फाइनेंशियल मार्केट के ऊपर, थोड़ा बहुत आपने देखने को मिला होगा। उसके बाद से यहां पर और भी कई सारे जो कंपनीज हैं उनके ऊपर आप कह सकते हैं डोमिनो इफेक्ट आपको देखने को मिलेगा। स्पेशली यहां पर जैसे मैंने बताया कि एक कंपनी है मॉडर्न लैंड China, ये लेटेस्ट डेवलपर बन गई है जिसने जो डॉलर बॉन्ड पेमेंट होता है, अब ये सारी कंपनीज ने क्या किया था, फॉरेन मार्केट के अंदर जो बॉन्ड होता है उसको सेल किया था। कहने का मतलब ये डॉलर्स लेकर आए थे China के अंदर, तो यहां पर उनको पेमेंट भी डॉलर्स में करना है, मतलब पेमेंट तो करना ही पड़ेगा, लेकिन वो जो पेमेंट है, जो इंटरेस्ट है, प्रिंसिपल अमाउंट है, वो यहां पर नहीं कर पा रहे हैं। और क्यों नहीं कर पा रहे हैं, मैंने आपको पहले ही बता दिया कि China ने, सरकार ने यहां पर उनके ऊपर प्रतिबंध लगा दिया है। अब मजबूरी हो गई थी आप कह सकते हो China के ऊपर, क्योंकि अगर वो ऐसा नहीं करते तो यहां पर जो एक बर्स्ट मैं कह रहा था ना, एक जो बबल है वो बर्स्ट होने के कगार पर था। अब इसकी वजह से प्रॉब्लम क्या है ना कि जो फॉरेन की स्टॉक एक्सचेंज है उसके ऊपर भी देखने को मिलेगा। ये जो मॉडर्न लैंड मैंने आपको बताया, ये जो China की कंपनी है real estate sector के अंदर है, ये इसका जो स्टॉक है वो सिंगापुर के स्टॉक एक्सचेंज में लिस्ट हो रखा है, मतलब सिंगापुर के अंदर। तो वहां पर इनको कुछ बॉन्ड वगैरह का पेमेंट करना था, वो नहीं कर पा रहे हैं, जिसकी वजह से सिंगापुर का जो स्टॉक एक्सचेंज है उसको तकलीफ हो रही है। यहां पर सिर्फ यही कंपनी नहीं है, इसके अलावा तीन और कंपनीज आप देख सकते हो, फैंटेशिया होल्डिंग्स, सिनिक होल्डिंग्स और China प्रॉपर्टीज।
इनको भी पेमेंट करना था, बॉन्ड पेमेंट करना था, लेकिन वो भी नहीं कर पा रहे हैं। और वही कारण है क्योंकि इनके ऊपर भी रिस्ट्रिक्शंस लग गया है कि ये बाकी उधार नहीं ले सकते। अब इन सारी चीजों की वजह से क्या हुआ है, आप देखिए यहां पर जो रेटिंग एजेंसीज हैं उन्होंने करीब 44 चाइनीज जो डेवलपर्स हैं उनके रेटिंग्स को कम कर दिया है। अब देखिए इसका असर क्या पड़ेगा, किसी भी कंपनी का अगर आप रेटिंग कम कर दोगे तो वो कंपनी जब बॉन्ड जारी करेगी तो अब उसको ज्यादा इंटरेस्ट पे करना होगा। मतलब कि यहां पर जब बॉन्ड जारी करके वो लोग पैसा कलेक्ट करते हैं तो पहले क्या होता था, अगर रेटिंग अच्छा है तो कम इंटरेस्ट रेट पर यहां पर उनको पैसा मिल जाता था, लेकिन रेटिंग्स खराब है तो इसकी वजह से और ज्यादा यहां पर पेमेंट करना होगा। तो आप समझ रहे हो ना, ये एक प्रकार का साइकिल बनते जा रहा है अब China के अंदर इस पूरे क्राइसिस में अगर आप देखिए तो। जहां तक अगर एवरग्रैंड की बात करें तो इसके जल्दी से मैं थोड़ा सा बता देता हूं। एवरग्रैंड का अपडेट अगर आप देखो तो इस समय क्या था कि एक टॉक चल रहा था, एक बातचीत चल रही थी कि एवरग्रैंड अपना करीब 50% स्टेक जो उसका नियरेस्ट कॉम्पिटिटर है जिसका नाम है हॉब्सन डेवलपमेंट, उसको यहां पर बेच सकती है। अभी तक ये पूरा डील हुआ नहीं है, लेकिन ऐसा खबर यहां पर आया था, क्योंकि आपको समझना है कि एवरग्रैंड एक समय China के अंदर टॉप सेलिंग डेवलपर था, बहुत सारा मतलब जो बिल्डिंग्स हैं, अपार्टमेंट्स हैं, फ्लैट्स हैं, वो यहां पर ये लोग बेचा करते थे और करीब 300 बिलियन डॉलर से ज्यादा इनका यहां पर कर्ज हो गया। आप सोच के देखिए 300 बिलियन डॉलर। अभी रिसेंटली मैंने वीडियो बनाया था जहां पर आपको बताया कि एलॉन मस्क का जो पूरा नेटवर्थ है वो 300 बिलियन डॉलर क्रॉस हुआ है। आज तक पहली बार किसी पर्सन का यहां पर नेटवर्थ 300 बिलियन डॉलर को क्रॉस हुआ है। आप सोच के देखो इस कंपनी का ही यहां पर डेट आपको इतना देखने को मिलेगा। और इसी की वजह से यहां पर जब इनको पेमेंट करना है कई सारे लेंडर से जिन, जिनसे इन्होंने पैसा लिया था, सप्लायर्स को जो बकाया है यहां पर, वो सारे पेमेंट यहां पर ये नहीं कर पा रहे हैं। पीपल्स बैंक ऑफ China, वहां की जो सेंट्रल बैंक है, उनका बयान आया था अभी इसी महीने और उन्होंने कहा था कि एवरग्रैंड ने ही यहां पर मिसमैनेजमेंट किया है पूरे बिजनेस के अंदर, लेकिन जो भी कुछ हुआ है ये कंट्रोलेबल है। जाहिर सी बात है China उसको कंट्रोलेबल बताने की कोशिश करेगा, लेकिन धीरे धीरे आप देखिएगा यहां पर जो मामला है वो बहुत ज्यादा बिगड़ता ही आपको देखने को मिलेगा। और यहाँ पर एवरग्रैंड भी यही कह रहा है कि हम यहाँ पर कई सारे मेजर्स लेने की कोशिश कर रहे हैं ताकि जो लिक्विडिटी का कंसर्न्स बना हुआ है वो यहाँ पर रुक सके। अब हम मैं आता हूं कि यहाँ पर जो फॉरेन इन्वेस्टमेंट है वो बाहर क्यों जा रहा है, वो China से बाहर क्यों जा रहा है। मैं आपको बता दूं कि बहुत से लोगों को यहाँ पर अच्छा लगता था फॉरेन इन्वेस्टर्स से, उनको काफी अच्छा लगता था कि वो China के अंदर निवेश करें, China हो गया, भारत हो गया, तो इस तरह के देश के अंदर निवेश करने में उनको ज्यादा फायदा मिलता था। लेकिन स्पेशली अगर मैं China की यहाँ पर क्योंकि हम बात कर रहे हैं, वहां पर क्या हुआ है ना कि जो ये China की एवरग्रैंड कंपनी है, इन्होंने ये जो कर्ज लिया था फॉरेन इन्वेस्टर्स को अब लौटा नहीं पा रहे थे। तो अभी क्या हुआ है कि China की एवरग्रैंड कंपनी की एक यूनिट है जिसका नाम है हेंगडा, ठीक है, इन्होंने अनाउंस किया है कि पहले हम 19 मिलियन डॉलर का यहां पर जो पेमेंट है वो डोमेस्टिक इन्वेस्टर्स को करेंगे। अब ध्यान से समझिएगा, यूजुअली क्या होता है, आ, हम और आपके केस में नॉर्मली अगर हम देखें रियल लाइफ में, तो यहाँ पर हम क्या सोचते हैं कि चलो दो वक्त में थोड़ी सी रोटी हम कम खा लेंगे, लेकिन जो पहले जो बाकी लोगों का कर्ज है वो हम लौटा दें, राइट। तो यूजुअली क्या होता है कि आप पहले दूसरों का कर्ज जो है आपके ऊपर सर के ऊपर है तो आप उसको लौटाने की कोशिश करोगे। तो China की ये जो एवरग्रैंड कंपनी है, इन्होंने ये अनाउंस किया है कि पहले जो हम अपना डोमेस्टिक इन्वेस्टर्स हैं, जो China के निवेशक हैं, उनको हम लौटाएंगे पहले, और जो बाहर के निवेशकों ने पैसा रखा था China की इस कंपनी के अंदर डाला था, उनको हम बाद में देखेंगे। इसकी वजह से क्या हुआ है कि फॉरेन इन्वेस्टर्स को बहुत बड़ा शॉक लगा है, क्योंकि उनका कहना है कि देखिए पिछले एक दो महीने से ऑलरेडी यहां पर 277 मिलियन डॉलर का पेमेंट करना था एवरग्रैंड को, वो लोग कर तो पाए नहीं है, और यहां पर वो लोग क्या कर रहे हैं, 19 मिलियन डॉलर का जो पेमेंट है वो पहले चाइनीज इन्वेस्टर्स को पूरा करना है। तो उनको डर लग रहा है कि उनका जितना भी पैसा निवेश हुआ था क्या वो पूरी तरह से अब डूब जाएगा, क्या यहां पर China उसको लौटा पाएगा, नहीं लौटा पाएगा। इसकी वजह से क्या हुआ है कि अब जो सेंटिमेंट है इन्वेस्टमेंट को लेकर China के अंदर वो काफी बिगड़ता हुआ देखने को मिल रहा है, क्योंकि जाहिर सी बात है ना कि आप पहले अपने घर के लोगों को दोगे और जब आप अपने बाहर से आपने जो पैसा लिया था उसको नहीं लौटा रहे हो, तो इसको लेकर काफी ज्यादा कंसर्न बढ़ जाता है। और ये सारी चीजें क्यों हो रही हैं? Because of Xi Jinping, जो मिस एडवेंचर इन्होंने किया है, जो इकोनॉमिक पॉलिसी जिस तरह की चली है China के अंदर, उसको देखते हुए। क्योंकि आप देखो यहां पर जैसा मैंने आपको बताया कि जो पूरा फाइनेंशियल डिजास्टर है वो ट्रिगर होने वाला था, इसको देखते हुए China ने यहां पर उनकी जो रेगुलेटरी है उन्होंने ये कहा कि आप जितने भी कंपनीज हैं आप और ज़्यादा बोरो नहीं कर सकते, कर्ज नहीं ले सकते, आपको कई सारे पैरामीटर्स पहले मीट करना होगा तभी आप ये कर्ज ले पाओगे। और इसी की वजह से ये जो कंपनीज हैं अब वो पैरामीटर मीट नहीं कर पा रही हैं और वो जितना भी पेमेंट है बकाया है उसको नहीं कर पा रहे हैं। इनफैक्ट मैं आपको एक चीज़ बताता हूं, अगले साल तक बताया गया है यहां पर कि 480 बिलियन युआन का यहां पर पेमेंट करना है China की बहुत सारी कंपनीज अगर आप मिला दो तो। तो क्या ये जो कंपनीज हैं ये इतना बड़ा पेमेंट कर पाएंगी, नहीं कर पाएंगी, इसको लेकर भी China के अंदर कंसर्न बढ़ गया है। और इसकी वजह से क्या हुआ है कि जो बैंक्स हैं China के अंदर वो भी अब इस तरह की जो real estate companies हैं और बाकी की जो इंडस्ट्रीज हैं उनको अब यहां पर कर्ज नहीं दे रहे हैं। तो I hope कि अब आपको लगभग सभी कुछ आपको समझ में आ गया होगा कि एग्जैक्टली China में ये चल क्या रहा है और उसका स्पिल ओवर इफेक्ट जो है मैंने आपको बताया जो सिंगापुर का स्टॉक एक्सचेंज है वहां पर भी देखने को मिल रहा है, क्योंकि ये जो कंपनी है वो लिस्टेड कहां पर है, वो सिंगापुर में लिस्टेड है, तो ये भी देखने को मिलेगा। तो कंक्लूजन में अब यही चीज मैं आपको कह सकता हूं कि अभी बहुत ही ज्यादा अनक्लियर है कि ये क्राइसिस किस तरह से रिजॉल्व होगा। इनफैक्ट मैंने रिसेंटली ये वीडियो भी बनाया था पर्टिकुलरली इसके रहते हुए कि भले ही यहां पर China किसी प्रकार से एवरग्रैंड को बचा ले, लेकिन लॉन्ग टर्म में अब आप देखोगे तो ये क्राइसिस अब बढ़ता ही वाल, आने वाले समय में बढ़ता ही देखने को मिलेगा। और हो सकता है कि शॉर्ट टर्म में यहाँ पर जो कंपनीज हैं वो अपने लोन को रीस्ट्रक्चर करने की कोशिश करें, जो उनके लेंडर्स हैं उनसे बातचीत करें कि उनका जो पेमेंट है उसको थोड़ा सा डिले कर दिया जाए। हो सकता है जो चाइनीज गवर्नमेंट है वो आगे चलकर बेल आउट कर दे अगर बहुत ज़्यादा संकट हो जाता है तो। लेकिन स्टिल लॉन्ग टर्म में यहाँ पर China के लिए इन्वेस्टमेंट के तौर पर काफ़ी ज़्यादा खतरा बनता जा रहा है। और यहीं पर मैं कहूँगा कि भारत के पास एक बहुत ही अच्छी अपॉर्चुनिटी है, यहाँ पर ट्रांसपेरेंट तरीके से चीज़ें की जाती हैं, तो जो बाकी के निवेशक हैं अगर वो China छोड़ रहे हैं तो जाहिर सी बात है उनके पास एक सबसे अच्छा ऑप्शन भारत ही देखने को मिलता है और यहाँ पर चीज़ें धीरे धीरे आपको बेहतर होते हुए मिलेंगी। तो जाने से पहले एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, क्योंकि हम real estate की बात करें, आपको पता होगा भारत के अंदर एक पर्टिकुलर एक्ट है जिसका नाम है real estate regulation and development act. इससे रिलेटेड यहाँ पर दो स्टेटमेंट मैंने डाले हैं, क्या बता सकते हो कौन सा स्टेटमेंट यहाँ पर करेक्ट होगा? इसका राइट आंसर आपको पता ही है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से भी ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे एमसीक्यूज यहाँ पर डालता रहता हूँ स्टोरीज के फॉर्म में, आप जाकर वहां पे प्ले कर सकते हो। बाकी अगर आपको पीडीएफ चाहिए टेलीग्राम पर आइए, अलग अलग सोशल मीडिया पर भी आप जुड़ सकते हैं। साथ ही साथ यूपीएससी या फिर किसी भी exam की तैयारी कर रहे हैं तो सिंपली आप हमारे ऐप को डाउनलोड कर लीजिए। I hope कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूँ आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.